हेलो फ्रेंड्स आज मैं बनाने चारहे है बेंगे सोया ब्रोकली लिक्ष सबसे पहले मैंने ये सोया वड़ी को फाइव मिनित माइक्रोविव कर गया है नमक के साथ अगर आप चाहो तो कैस पे भी उसको बॉयल कर सकते हो ताकि थोड़ी से सॉफ्ट हो जाए आप देख सकते है उसका टेक्स्टिर अब उसको एक हम चॉपर में लेलेंगे लिट कराम ब्रोकली हुआ है इसके बाद हम दो प्रेट के लिए स्टाइस ला लेंगे थोड़ा सा बाइंडिंग के लिए इसे हार्स रोखाटों से तोड़के डाला है विडियम साइस का बॉइल आलू उसको भी साथ में डालेंगे एक बाफीर से हम उसको कर लेंगे अब देख सकते हो हमारा मिक्स्चर क्रश्च होके रेडी हो गया है अभी इसको हम एक बावल में निकाल लेंगे तो हम डालेंगे बारिक चॉप की हुई रेड चिलिस वन टीस्पून ओरिगनों सॉल्ट अब अपने ही साब से डाल सकते हो मैं यहां वन एन हाफ टीस्पून ले दिए हो वन टीस्पून ग्लैक पेपर पावडर यह सब चीज को में हाथ से मिक्स कर दूंगी मैं दो चम्मच कॉन फ्लॉराइर कर दूंगी बाइडिंग ते लिए अब इसमें से हम सारी टिक्कियों को राम सेप देखे रख देंगे अब लिख सकते हो यह टिक्कियों मैंने डाउन शेप में कर दिये फ्लैट करके अभी उसमें हम मैं बीच में ऐसे थोड़ा हलका प्रेस करके मोजरीडा चीज फिल करूंगी अब कोई भी चीज ले सकते हो उसको आशे फिल कर देंगे और अगें सेप देंगे उसको ठिक्की का अब हम थोड़ा कॉन्फलोर की सिलरी बनाएंगे दो चम्मस कॉन्फलोर लिया है उसमें हलका सा सॉल्ट डालेंगे और पानी से इसको कोट कर लेंगे पानी को डालके इसका एक गोल बना लेंगे अब जो हमने सारी टिक्किया बनाई थी बीच में मोजरीडा चीज को भरके आप देख सकते हो अच्चे से बेड कर गया है अब उसको हम एक बेकिंग ट्री में सैट कर देगे इस तरह से हम सारी टिक्कियों को ब्रेड क्रम्स से कोट कर लेंगे ब्रेड क्रम्स में मैंने सॉल्ट और एगनो और ब्लैक पेपर पाउडर मिक्स किया हुआ है आप इसको ऐसे सेट करके फ्रोजन करके रख सकते हैं और जब भी मन करें बेग करो या फिर आप डीप फ्राइब भी कर सकते हूँ इस आरी टिक्कियों मैंने ब्रेड क्रम्स से कोट करके रख दिया है प्रीज में पंद्रा मिनिट के लिए सेट करने के लिए रखोंगी आप डाइरेक्ट बेग कर सकते हो या फ्राइब भी कर सकते हो बट पंद्रा मिनिट के लिए उसको फ्रीज में रेस्ट देने से उसका टेक्स्चर और क्रिस्पी और कुरकुरा होगा कर दो कर दो कर दो कर दो दो झाल झाल